तालग्राम कर नौन से आरी खबर जहां संदिग्द परिस्तियों में युवक की मौत घर में मचा कोहराम तालग्राम छेत्र में संदिग्द परिस्तियों में युवक की मौत होने से घर परिवार वा आसपास की छेत्र में कोहराम मच गया सूचना मिलते ही लोगों का जमाड़ा लग गया तालग्राम छेत के बेटा गाउं में गंस्याम पाठक पुत्र महावीर पाठक उम्र पचपनवर्स बीती राद अपने घर से खाना खा कर खेतों के तरब चले गया सुबह होने पर घर वापस नाने की सूचना मिलते ही घर के लोगों ने ढूणना प्रारम किया वही खेतों के पास शोग को देखकर लोग अचमभी में पड़ गये संदिक परिस्तिय में मौत होने से गाउं में कोहराम मच गया और गाउं के सभी लोग एक अत्री थुन लगे मौहीं मृत्त के घर वालों ने बताया कि रात में खाना पी नखा कर स्वस्तिय और खेतों के तरब चले गए थे घर वापस नाने पर खोज बिन की गई तब यवक कशो खेत में बनी कोठरी में मिला शौ को देख लोगों के हूस उट गए वही आनन फानन में इसकी सूचना पुलिस प्रिशासन को दी गए सूचना मिलती ही पुलिस अधिक्षक अपर पुलिस सदिक्षक एस्थानी पुलिस समेत पुलिस का जमाओड लग गया शौ को कबजे में लेकर पुश्ट माटम के लिए भेज दिया वही घरवालों ने आरूप लगाया कि वक किस्सर में चोटों की निसान होने से घर की लोगों ने हत्या का आरूप लगाया वही पुलिस टीम जांच परताल में जुट गए और मृतक अपने पांच भायों में सबसे बड़े थे मृतक के पिता की कुछ साल पहले मृत हो चुकी है मृतक के दो बच्चे हैं पत्नी गुड़ी देवी का रो रोकर बुरा हाल है महीं पत्नी और बच्चों ने हत्या कारोप लगाती वे इसानी पुलिस को आउगत कराया और पुलिस टीम जांच परताल की पुलिस ने शौग को पुश्ट मार्टम के लिए भेजिया पुश्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद चांच के अधार पर कारवाई करने के निर्देश दिये कन्योजी रचीप अभी शिक्तों मार्ट फेरो आदमी नाहीं हमाजी अनुदेश देश यह जए जदाबा मातमा तमाट अब यह जद अपूरा माम बताई क्या हुआ कैसे हुआ खुछा कुछ नहीं यहां करते जाए रहते मैं नहीं हैं यहां क्या करते जहिते हैं कि नहीं खालोते हैं कितने बच बच्चा बच्चा कितने ज मैं हुआ है तो जम्हें है किया जाना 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 ही किया है जनपत कनलोच के थाना तालग्राम छेदर के बमरावली गाउं में एक अध्रीड उम्र के वेक्तिका शौव मिला है इसके संबंद में परजनों को आशंका है कि उसकी हत्या की गई है परजनों की आशंकाओं के मद्दे नजर मौके पर फॉरंसिक टीम और डॉग स्वाट की परजनों की तहवीर के आधार पर अभियोग पंजी खटकर आगे की विदिक कारवाई की जा रही है